Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is dewashishawasthi. जैसे आपको पता होगा कि हमने एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया था जिसमें हम प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन करा रहे थे और ये सीरीज हमने इवनिंग में स्टार्ट की थी, इसलिए हमने इसका नाम इवनिंग सीरीज रखा है, जो कि हर, आपको पता होगा हर टू डेज में एक बार आती है। तो आज उसका दिन है, that is at nine P M. तो I think आप लोग आ चुके होंगे और आज हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखेंगे। अ, ये सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस हैं। लास्ट जो अभी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मैं बता दूं, लास्ट टाइम हमने polity के क्वेश्चंस लिए थे, आज हम geography के क्वेश्चंस लेंगे। सो, आज की series it's going to be important, थोड़ी डिफ-, डिफिकल्ट भी हो सकती है, बट अपन को ध्यान देना है क्योंकि इससे अपन को नॉलेज भी गेन होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इवनिंग सीरीज। और मैं आपको एक और बात बता दूं, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो टेलीग्राम में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां से हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो और इसकी पीडीएफ भी आपको अवेलेबल हो जाएगी। So let's start with the geography, the first question. Okay, पहले क्वेश्चन में आते हैं। ये क्वेश्चन UPSC 2014 प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, consider the following statement that influence the ocean currents. Ocean current का जो डायरेक्शन है वो किस चीज से इन्फ्लुएंस होता है? ऑप्शंस आपके सामने, पहला rotation of the earth, second है air pressure and wind, third है ocean water density, water density की वजह से, और फोर्थ है रेवोल्यूशन ऑफ द अर्थ। तो आपको बताना है which among the following statement are correct. Okay, remember influence the ocean current, ocean current को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो ऑप्शंस आपके सामने, ऑप्शन भी दिए हुए हैं ए बी सी डी, आप इसको करेक्ट आंसर मार्क कर सकते हैं। मैं आपको बता देता हूं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, वो तो मैं आपको बता रहा हूं। I think you have mark the correct answer जिसने मार्क करना था। देखिए, rotation of the earth, of course rotation of the earth से एक कोरियोलिस फोर्स जनरेट होता है जो ऑफकोर्स ओशन की करंट की मूवमेंट डिसाइड करता है। इसी के अकॉर्डिंग फेरल ऑफ डिफ्लेक्शन में आप देखेंगे, uh, everything on the northern hemisphere move towards right side and everything on the southern hemisphere move towards left side. Okay, तो जिसकी वजह से ओशन करंट में, ओशन करंट को अगर आप नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में देखेंगे तो वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगी, और अगर आप उसको सदर्न हेमिस्फीयर में देखेंगे तो वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगी। ओके, तो, अ, एक ये फिनोमेना भी हो सकता है। तो यस, पहला आंसर सही है। Okay, second air pressure and wind, yes air pressure and wind की वजह से भी, अ, इन्फ्लुएंस होती है ओशन करंट, तो ये भी सही है। Even ocean water density, okay, तो याद रखिए ये भी इन्फ्लुएंस करता है। मैं डेंसिटी का एग्जांपल बताऊं, अगर मान लीजिए, अ, दो वाटर है और let us suppose this is more density, इसका वाटर का डेंसिटी ज़्यादा है तो भारी होगा, वेट ज़्यादा होगा, तो आप इसको नीचे कर दीजिए, और इसका डेंसिटी कम है तो इसका मतलब ocean current will flow from low density area to high density area. तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है क्योंकि देखिए आप स्लोप जो बन रहा है वो लो से हाई बन रहा है। ओके, तो रिमेंबर ये भी करेक्ट है, but there is no effect on revolution of earth. याद रखिएगा अर्थ के रोटेशन की वजह से ऑफकोर्स, ओशन करंट्स में फर्क आता है, but not because of revolution of earth. तो इसका correct answer is what, that is B one two and three. मैं आपको दिखा भी देता हूं, ये देखिए ओशन करंट यहाँ पर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपको दिख रही होगी, और for example, uh, South Atlantic Ocean में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो ये रोटेशन ऑफ द अर्थ की वजह से ही, कोरियोलिस फोर्स की वजह से ये रीजन था। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है 1, 2 एंड 3। ओके, चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी UPSC के प्रीलिम्स में आ चुका है। Okay, it also came in assistant commandant exam. Okay, 2017। Question इसमें ये, which of the following region is famous for endangered olive ridley turtles. इसमें ओलाइव नहीं लिखा हुआ है। ओलाइव रेडली टर्टल्स के लिए कौन सा रीजन बहुत ज्यादा फेमस है इंडिया में? वो प्लेस है, आई थिंक बहुत लोग जानते भी होंगे, ठीक है, गहरी माता, सागर माता, लक्षद्वीप आइलैंड या Andaman and Nicobar group of island. तो आपने ग्रेट ओलाइव रेडली टर्टल्स के बारे में सुना होगा, they are very important. Okay, इसका करेक्ट आंसर इज ए। याद रखिए Gahirmatha beach, this is one of the famous beach at Odisha. Odisha में ये बीच है जहां पर ये जो ओराई, ओलाइव रेडली टर्टल्स हैं, आप देख सकते हैं ये अपनी मास हैचिंग के लिए आते हैं यहाँ पर। So this is a very important place. Okay, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने सारे टर्टल्स हैं जो हैचिंग के लिए आए हैं। तो ये बीच जो है वो गहरी माता बीच है, this is very famous in Odisha. तो इसका correct answer was that is A. Third question में आते हैं हम। थर्ड क्वेश्चन ओशन current से है, again a typical question. Ocean currents में आपको ये पता होना चाहिए which currents are cold currents and which currents are warm currents. Okay, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया which of the following currents are cold current, इनमें से कोल्ड current कौन सी है। तो remember I already ocean current से क्वेश्चन जरूर आएगा आपके एग्जाम में। ऑप्शन है लेब्राडोर current, सेकंड है बेंगुलिया current, थर्ड है हम्बोल्ट current जिसको हम पेरू current भी कहते हैं, ओआशियो current या कुरोशियो current. तो इनमें से आपको बताना which among the following are the cold currents. मैं आपको बताता हूँ Labrador current, yes it's a cold current. Okay, then Peru current, yes it is a cold current. Okay, Oyashio current, it's a cold current, Benguela current, it's a cold current. But Kuroshio, याद रखिएगा जापान में ये ओआशियो कुरोशियो दोनों फ्लो करती है जापान के राउंड में, तो कुरोशियो ये वार्म current है। तो फिफ्थ स्टेटमेंट रॉन्ग है। फिफ्थ अगर मैं कट करता तो मेरे ख्याल से डायरेक्ट मेरा आंसर सी आ जाता and C is the answer. Okay, तो आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपको मुझे अराउंड 4 वार्म current के नाम लिख के कमेंट बॉक्स में बताना है। तो write down any 4 warm currents name. तो कमेंट बॉक्स में आप बताइए, मुझे बताइए 4 वार्म current के नाम। ओके, तो इसका correct answer is that is option number C. Okay, next question में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। अगर आपने वर्ल्ड geography को देखा होगा तो it would be easy question. यहां से पूछा गया which of the following are landlocked countries, कौन सी कंट्री लैंडलॉक्ड है, मतलब वो ओशियन से लिंक अप नहीं है। ऑप्शन है लाओस, ओके फर्स्ट, सेकंड है तजाकिस्तान, थर्ड है कैमरून, फोर्थ है मंगोलिया। तो ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सी लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है। तो ऑप्शंस आपके सामने दिए हूं, if you able to, ये ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है, तो it's going to be important. UPSC में तो और इजी दिया था, मैंने थोड़ा सा इसको और डिफिकल्ट बना दिया है। ओके, तो अब आपको बताना लैंडलॉक कंट्री कौन सी, लाओस, यस, साउथ ईस्ट एशिया में है, it's a landlocked country. Okay, Tajikistan Central Asia में, yes it is a landlocked country. Okay, आप चाहें तो मैप देख सकते हैं। कैमरून जो है ये आती है अफ्रीका में, और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट माउंटेन भी माउंट कैमरून। ओके, तो याद रखिए Cameroon is not a landlocked country, landlocked country नहीं है। Even it touches the boundary of South Atlantic Ocean, Atlantic Ocean को टच करती है। Okay, Mongolia yes it is a landlocked country. तो देखा जाए इसका आंसर है 1, 2 and 4, that is going to be B. Okay, तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं आपको, इसलिए कंट्रीज को भी देख के रखना है कि कौन सी लैंडलॉक्ड है। I think Cameroon पता होता तो आप I think 3 को कट करके डायरेक्ट आंसर भी निकाल सकते थे। ओके, तो it's correct answer is B, that is 1, 2 and 4। Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। अब मैंने यहाँ पर कुछ कैपिटल्स ली हैं और उन कैपिटल से बहुत फेमस रिवर्स फ्लो करती हैं, और सारी प्लेसेस मैंने एक्चुअली यूरोप से ली हुई हैं, तो आपको बताना है कौन मैच द फॉलोइंग करना है इसमें। Okay, Paris, Vienna, London and Kyiv. Okay, they are important capitals. Comment box में मुझे बताइए ये किस कंट्रीज की कैपिटल है। फॉर एग्जांपल लंदन तो आप बता ही सकते हैं। ओके, बाकी पेरिस, वियना और कीव आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए किसकी कैपिटल है। अब आपको उसको मैच द फॉलोइंग करना है रिवर्स से। ओके, तो इसको याद, अब I think आपके पास ऑप्शंस दिए हुए हैं, if you able to match it it would be correct. I think आपने सॉल्व कर लिया होगा अगर if you able to solve this question. नहीं किया तो मैं बताता हूँ। पेरिस रिवर बहुत फेमस, नरेंद्र मोदी जब गए थे पेरिस, ओके, सो उन्होंने एक सीन डिप्लोमेसी की बात की थी, क्योंकि पेरिस जो है वो सीन रिवर पर सिचुएटेड है। ओके, थेम्स की बात करते हैं, लंदन पे है, I think ये भी आपको पता होगा। तो I think इन दोनों को ही मैच करूँ तो आंसर आ जाता है मेरा, बट स्टिल मैं आपको बताता हूँ जो कीव है that is याद रखिएगा डेनिफर, और वियना जो है that is Danube river. Okay, so this is also very important. तो मैच द फॉलोइंग में I think ए का 2 है एंड सी का 4, ए का 2 एंड सी का 4, that is A, option number A is the correct answer. Okay, तो अपन देख लेते हैं इसका आंसर है ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं क्वेश्चन नंबर 6। इसमें पूछा मैंने which one amongst the following rivers flow through a rift valley. Rift valley जो है आपको मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है अपने फिजिकल geography के क्लासेस में कि फॉल्टिंग की वजह से रिफ्ट वैली डेवलप होती है। याद रखिएगा फॉल्टिंग मतलब दो प्लेट्स में टेंशन फोर्स लगना, ओके, और उनके बगल में जो माउंटेन्स होते हैं उनको अपन ब्लॉक माउंटेन्स कहते हैं। एक फेमस मैं आपको बता देता हूं, एक फेमस रिफ्ट वैली पे रिवर फ्लो करती है मध्य प्रदेश में जिसका नाम है नर्मदा रिवर। चलिए ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया कौन सी इसमें रिफ्ट वैली में फ्लो करी, दामोदर, तापी, तुंगभद्रा या बोथ ए एंड बी। तो I think we have marked the correct answer. Yes, it's correct answer is both A and B. Remember Damodar river very famous river and Tapi, Tapi Madhya Pradesh की रिवर है, तो दोनों ही रिफ्ट वैली में फ्लो करती हैं। ओके, आपको मुझे बताना है, इसका आंसर तो चलिए डी है। तुंगभद्रा रिवर है वो किसकी ट्रिब्यूटरी है, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। Tungabhadra river is a tributary of which river, पहला क्वेश्चन। दूसरा आपको मुझे बताना है कि, अ, तापी का ओरिजिनेशन कहाँ से है, किस स्टेट से है, एंड दामोदर का ओरिजिनेशन किस स्टेट से है, किस प्लेस से इसका ओरिजिनेशन है। प्लस दो क्वेश्चन और मैं आपको दे रहा हूं, सौरो ऑफ बंगाल और सौरो ऑफ बिहार किस रिवर्स को कहा जाता है। Remember sorrow of Bengal and sorrow of Bihar, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ओके, इसका आंसर है डी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं हम। आ, ये क्वेश्चन अगेन मैंने एक टिपिकल क्वेश्चन दिया आपको रिलेटेड टू विष्णु प्रयाग। ये पाँच प्रयाग अगर किसी को उत्तराखंड के पता होंगे then would, would be easy question. तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट, अ, रिलेटेड है या करेक्ट है रिलेटेड टू विष्णु प्रयाग? पहला स्टेटमेंट है Vishnu Prayag is one of the Panch Prayag, पाँच प्रयाग में आता है, अ, जिसमें अलकनंदा रिवर भी है। Okay, and lies at the confluence of Alaknanda river and Dhauli Ganga. मतलब बोल रहा है विष्णु प्रयाग अलकनंदा और धौली गंगा रिवर के कन्फ्लुएंस की वजह से बनता है, ये बोल रहा है, जो कि Chamoli district Indian state of Uttarakhand में लाई करता है। पहला स्टेटमेंट ये है। सेकंड स्टेटमेंट है कि Vishnu Prayag confluence of Alaknanda and Pindari river पे लाई करता है। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट दिया हुआ है। ठीक है, विष्णु प्रयाग के बारे में आपने सुना होगा अगर तो, ठीक है, इसका correct answer is that is A, one only. Remember, सिर्फ आपको देव प्रयाग प्रयाग ही नहीं याद रखना है कि अलकनंदा और भागीरथी मीट करती तो देव प्रयाग बनता है। You have to remember all the five Prayags. This is all the five Prayags. पहला है विष्णु प्रयाग, ओके, दूसरा है नंद प्रयाग, थर्ड है याद रखिएगा that is Karna Prayag, Rudra Prayag and then Dev Prayag. और इसमें कौन सी रिवर ऐड हो रही है ये भी आप देख सकते हैं। ओके, आपको पीडीएफ ऑलरेडी अवेलेबल करा दी जाएगी, टेलीग्राम से आप ले सकते हैं, तो आप इस मैप को जरूर देखें क्योंकि ये five Prayag could be the question for this year. Okay, तो this is the answer, that is option number A. तो जो विष्णु प्रयाग है रिमेंबर धौली गंगा और अलकनंदा रिवर के कन्फ्लुएंस से ही बनता है, जो कि उत्तराखंड डिस्ट्रिक्ट में है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट में आते हैं। हिमालयन रेंजेस से रिलेटेड क्वेश्चन है, दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं, बोले which among the following statement are correct. Okay, पहला स्टेटमेंट है they form the highest mountain ranges okay in the world around 2500 kilometre over northern India, around twenty four five hundred kilometre northern India में लाई करते हैं। सेकंड स्टेटमेंट है they are bounded by Indus river in the west, अगर देखा तो वेस्ट में इंदस रिवर है, and Brahmaputra river in the east. Okay, and three parallel ranges हैं इसमें, Himadri, Himachal and Shivalik. Okay, and they have a deep canyons gorge by the rivers flowing into the Gangetic plain. तो बहुत से डीप जॉर्जेस वगैरह है, ये स्टेटमेंट बोला गया है। आपको बताना which among the following statement are correct, 1 2 1 and 2 both या none of these are correct. तो दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। इसका correct answer is that is C, both 1 and 2। बिल्कुल सही स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं ये, related to what, that is related to Himalayan ranges. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ में आते हैं अपन। This is easy question but already exam में आ चुका है UPSC के 2003 के प्रीलिम्स का क्वेश्चन है ये। Which of the following region supports the Karewa formation? ये करेवा न्यूज में भी है। uh, मैं बता दूं, इट इज, uh, आपको ऑप्शन में तो पहले आंसर में टिक लगाना है। ऑप्शन है, uh, that is north eastern Himalayas, Himachal Uttaranchal Himalayas, eastern Himalayas या कश्मीरी हिमालयाज। इनमें से आपको चार ऑप्शन में से करेक्ट आंसर लगाना है। हिंट दे रहा हूं मैं आपको, Karewas are also very important related to saffron cultivation. Okay, saffron के लिए बहुत फेमस है, तो I think you able to get the answer. Yes, it's D, Kashmir Himalayas, very famous, याद रखिएगा। तो करेवास की मैं आपको इमेज भी दिखा देता हूँ, these are very famous for, uh, saffron cultivation. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ। एक हिल पूछी है मैंने और टिपिकल क्वेश्चन हो सकता है क्योंकि मैंने पूछा which of the following hill ranges dominated by Doddabetta. याद रखिएगा डोडा बेटा पीक है जो कि इंपॉर्टेंट पीक है, it's is not the highest peak but it is the important peak of South India. Okay, options हैं, ये पीक कहां लाई करती है, नीलगिरी हिल्स में, अनामलाई हिल्स में, कार्डमम हिल्स में या नालामाला हिल्स में। तो it's going to be a typical question, if you have done this thing it would be easy, but मैं आपको बताया तो इसका करेक्ट आंसर आपको मार्क करना है। इसका correct answer, I think you have mark the correct answer if you know the answer, it's, uh, Nilgiri hills. याद रखिएगा वेरी फेमस नीलगिरी हिल्स, और नीलगिरी हिल्स की ही हाईएस्ट पीक आप कह सकते हो नीलगिरी हिल्स की, वो है Doddabetta. But remember it is not the highest peak of South India. So comment box में आप मुझे बताइए साउथ इंडिया की हाईएस्ट पीक कौन सी है, प्लीज कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए साउथ इंडिया की हाईएस्ट पीक कौन सी है। ओके, तो इसका आंसर तो था that is Nilgiri hills. आप देख सकते हैं डोडा बेटा की हाइट भी लिखी है मैंने, 2637 metre is the height of Doddabetta peak. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है, which of the following rivers is not the part of Panjnad. याद रखिएगा पंचनाद का पार्ट नहीं है। ऑप्शंस हैं रवि, इंदस, चिनाब या झेलम रिवर। तो I think अगर आपको पता होगा इंदस का पूरा लोकेशन पता होगा कि इंदस में 5 ट्रिब्यूटरीज होती हैं, मेजर 5 ट्रिब्यूटरीज हैं, उसके बारे में, तो it's very easy question. It's correct answer is Indus river. Indus is not the part of this Panjnad. याद रखिएगा पंचनाद की मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं ये मैप है, this map is very clear. आप देख सकते हो 5 basic tributaries, that is, uh, Jhelum, Sutlej, Beas, uh, uh, that, that is your Beas, Sutlej, Chenab, Jhelum and Ravi river. These are the basic 5 rivers. Okay, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पाकिस्तान में, यहाँ पर कन्फ्लुएंस हो रही है। ओके, और इनका नाम वहां पर क्या रख दिया गया, Panjnad. So this is important. Okay, इनका 5 का कन्फ्लुएंस मैंने यहाँ पर लिख भी रखा है। Okay, then finally they met with Indus और फाइनली ये जाकर कहाँ गिरती है, that is at, uh, Arabian Sea. Okay, so याद रखिएगा पंचनाद में ये 5 रिवर्स है, ना कि इंदस। ओके, कमेंट बॉक्स में आपको मुझे बताना है इन 5 रिवर्स जो मैंने लिखी हैं, ओके, आपको मुझे बताना है इनमें से कौन सी रिवर है जो इंडिया से ओरिजिनेट नहीं होती है। Remember, out of these 5 rivers, that is Jhelum, Ravi, Satluj, Chenab and Vyas, you have to tell me which river does not originate in India. Okay, चलिए एक रिवर है जो इंडिया में ओरिजिनेट नहीं होती है, वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number twelfth.
This is going to again a typical question. Question है, which of the following phenomena contain low air surface pressure in Eastern Pacific? Okay, Eastern Pacific की अगर मैं बात करता हूं तो let's make this is a Pacific Ocean for example. So this is Eastern Pacific, this is Western Pacific. Okay, और डिटेल में बताऊं तो वेस्टर्न पैसिफिक में let us suppose this is Australia and Eastern Pacific में let us suppose this is South America. Okay, अब आपको बताना है कि किस फिनोमिना में ईस्टर्न पैसिफिक जो है, मतलब दैट इज साउथ अमेरिका वाला region, is get into a low pressure. Remember low air surface pressure या लो प्रेशर हो जाता है, ठीक है, ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो लो प्रेशर हो जाता है तो इसका फिनोमेना क्या होगा? लो प्रेशर मतलब आप समझ रहे होगे, मतलब हीटिंग होगी, है ना, यहाँ पर आप ये समझ सकते हो हीटिंग वाला एरिया होगा फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, वार्म वाटर होगा। एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हिंट दे रहा हूँ मैं आपको। ऑप्शन है La Nina, jet streams, trade wind, El Nino, ये चार ऑप्शन हैं। एंड इसका करेक्ट आंसर आई थिंक मैंने एक्सप्लेन किया आपको, लेकिन आपने क्वेश्चन में ध्यान दिया होगा, इसका करेक्ट आंसर डी है, that is El Nino. Remember El Nino is a very famous phenomena. Normally क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ, चलिए हम मैप देख लेते हैं तो आपको इसका आंसर तो अल नीनो। आप देखिए ये नॉर्मल ईयर है, नॉर्मल ईयर में क्या होता है, ये जो आपका है मैंने बताया था आपको ईस्टर्न पैसिफिक जिसको अपन साउथ अमेरिका कह रहे थे, ओके, यहाँ पर होता है वार्म वाटर, ठीक है, और प्रेशर होता है हाई, ओके, और यहाँ होता है, सॉरी गलत बोल, उल्टा बोल दिया मैंने, यहाँ होता है कोल्ड वाटर नॉर्मल ईयर में और प्रेशर होता है हाई, ठीक है, तो warm cold water and pressure is high, while in the Australia side there is a low pressure, okay, and there is a warm water. तो logical wind will flow from high to low pressure, okay. बाकी मैंने फिनोमेना ऑलरेडी अपने फिजिकल geography में एक्सप्लेन किया about El Nino. So this is a normal phenomena, okay, that led to, मैं सीधे रिजल्ट्स बता रहा हूं, that led to a rainfall in the Australia, okay, and that is a desert like condition in South America. And there is also a concept, uh, that is known as, uh, अब मैं सारे कॉन्सेप्ट तो नहीं बताता हूँ, चलो वरना और कंफ्यूज होगा, पूरा कॉन्सेप्ट समझाना पड़ेगा मुझे, बट स्टिल याद रखना यहाँ पर रेनफॉल ज़्यादा होती है, ओके, और यहाँ पर डेजर्ट लाइक कंडीशन बनती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक बहुत फेमस डेजर्ट भी है। चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए, साउथ अमेरिका में एक बहुत फेमस डेजर्ट है, okay, which is the driest desert in the world, okay, तो कमेंट बॉक्स में बताइए यहाँ डेजर्ट लाइक कंडीशन बनती है। बट अल नीनो में क्या होता है, ये कंडीशन जस्ट रिवर्स हो जाती है, कहने का मतलब इस साइड आ जाता है क्या, दैट इज वार्म वाटर, और इस साइड हो जाता है दैट इज, uh, कोल्ड वाटर। तो रिमेंबर यहाँ हाई प्रेशर हो जाता है, यहाँ लो प्रेशर होता है, विंड का डायरेक्शन जस्ट रिवर्स हो रहा है, आप देख रहे होंगे यहाँ पर, that is known as El Nino. तो आप देख सकते हैं ईस्टर्न पैसिफिक में क्या हो गया, वार्म वाटर मतलब लो प्रेशर इज अराइव्ड। तो इसका correct answer is D, that is El Nino. और अल नीनो लाइन का कॉन्सेप्ट मैं ऑलरेडी अपने कोर्स में करा चुका हूँ। कोर्स को अवेल करने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, मैंने कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी है, वेबसाइट दी हुई है हमारी, वेबसाइट को विजिट करेंगे then you can understand whole concept. मैंने इसको करीबन 40 मिनट्स में समझाया, मैं अभी 2 मिनट में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, आई ऑलरेडी एक्सप्लेन 40 मिनट्स। तो आप कोर्स को जरूर देखें, नीचे वेबसाइट पे दिया हुआ है, तो आप, अ, वेबसाइट पे है, तो you can avail that course and you can understand all these physical phenomenas, okay. तो इसका correct answer that is El Nino. Next question number 13 में आते हैं, इंडियन geography से रिलेटेड क्वेश्चन है कि आपको अरेंज करना है इन आइलैंड्स को from north to south, okay. So options आपके सामने दिए हुए हैं, तीन ही ऑप्शन अगर देखा जाए तो Little Nicobar, Car Nicobar, Great Nicobar, इनको ही अरेंज करना है, इनके ही अलग-अलग सीक्वेंस ऑर्डर बना दिए गए हैं। ओके, तो अगर आपको निकोबार आइलैंड्स के बारे में आइडिया है, आई थिंक नॉर्थ अंडमान के बारे में सबको पता है, North Andaman, Middle Andaman, South Andaman and Little Andaman. Okay, but यहाँ पे मैंने निकोबार से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया है। Is the correct answer, I think you have seen all the options. The correct answer is A. Remember, Car Nicobar सबसे नॉर्थ में है, देन मिडिल में लिटिल निकोबार और सबसे लास्ट में जो है that is Great Nicobar. Remember this is important, आपको याद रखना पड़ेगा ये चीज। ओके, और नॉर्थ अंडमान सबसे ऊपर है, then Middle Andaman, then South Andaman, then Little Andaman. Okay, so ये देखिए मैंने पूरा अरेंज कर दिया है। It could be a question this year, याद रखिएगा अंडमान निकोबार न्यूज में रहा है इस बार, तो it could be a question this year, तो प्लीज इसको आप अरेंजमेंट जरूर याद रखें। ओके, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए कि, अ, जो 10 डिग्री चैनल है it is between, uh, which two islands, है ना। अंडमान एंड निकोबार के बीच में तो है, बिल्कुल सही है, बट आप मुझे स्पेसिफिक आइलैंड्स के नाम बताइएगा, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्टली मैच है? ऐसे क्वेश्चन बहुत आते हैं विच अपने फॉलोइंग स्टेटमेंट करेक्टली मैच और रॉन्गली मैच्ड। ओके, ऑप्शन आपके सामने है, मतलब इस साइड कुछ प्रोजेक्ट्स डैम्स दिए हुए हैं और इधर वो रिवर्स दी हुई है, जैसे कि Nagarjuna Sagar dam river Krishna, Kakrapar project river Kosi, Matatila project Chambal river, Tawa project river Sutlej. Okay, तो आपको बताना है कौन सा करेक्टली मैच्ड है। तो I think if you have listen about these projects, this a very important question. It's a correct answer is that is A, Nagarjuna Sagar. ठीक है, याद रखिए नागार्जुन सागर जो है that is river Krishna. Okay, ये करेक्ट मैच्ड है, बाकी तीनों रॉन्गली मैच्ड है। तो कमेंट बॉक्स में लॉजिकल आपको क्या बताना पड़ेगा, ये तीनों जो प्रोजेक्ट्स हैं ये किस रिवर पर हैं, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइए। ठीक है, तो आपको माताटीला, तवा और काकरापारा जो प्रोजेक्ट है इसके बारे में मुझे कमेंट बॉक्स में बताना पड़ेगा किस रिवर पे है। But yes, Nagarjuna Sagar is at river Krishna. Okay, but एक और क्वेश्चन आप मुझे बताएँगे कि ये जो डैम है नागार्जुन सागर डैम, ये किस स्टेट में लोकेटेड है, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, ये किस स्टेट में लोकेटेड है। Yes, it is located in river Krishna river. Okay, और रिवर कृष्णा जो है कहां से ओरिजिनेट होती है, कहां पर फॉल डाउन करती है, और इसकी आपको मुझे चार ट्रिब्यूटरीज के नाम भी कमेंट बॉक्स में मेंशन करने हैं। याद रखिए tributaries are important for certain rivers. Okay, at least Ganga, Brahmaputra, Indus, Godavari, Krishna, Kaveri, है ना, इतनी रिवर्स की तो आपको ट्रिब्यूटरीज बिल्कुल याद होनी चाहिए। ओके, क्वेश्चन आ सकते हैं। ओके, तो एटलीस्ट आप कृष्णा रिवर की चार ट्रिब्यूटरीज मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 15 and the most difficult question of last, uh, fifteenth question जो है, यहां मैंने कुछ, uh, इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंजेस दी हैं और यहां उन कंट्रीज के नाम लिखे हैं, आपको मैच द फॉलोइंग करना है। ओके, पहला लिखा है पायरीन्स, दूसरा है अल्प्स, थर्ड है ब्लैक फॉरेस्ट और फोर्थ है जूरा माउंटेन्स।
तो आई थिंक आपने यूरोप पढ़ा होगा तो it would be easy question. Again अगर आपने नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप हमारे कोर्स को देखें, वहाँ वर्ल्ड geography के लेक्चर्स आप देख सकते हैं। तो उसके बाद it would be a easy question for you. Okay, और यहाँ पर कुछ कंट्रीज दी हुई हैं, आपको मैच द फॉलोइंग करना है, थोड़ा सा आइडिया हो तो you can able to solve those question. Okay, तो यहाँ पर कंट्रीज हैं, आई थिंक आप मैच कर सकते हैं इसको। देखिए फ्रांस तो मैंने सब में लिख दिया है, तो कॉमन हो गया कि फ्रांस में तो ये सारे लाई करते हैं, but which is the other country. तो let's match it out. First A, I think आपने ऑप्शंस के अकॉर्डिंग मैच कर लिया होगा, अब मैं मैच कर देता हूँ। जो पायरीन से याद रखिएगा France and your Spain, this is important. Okay, तो फ्रांस और स्पेन के बीच में मैं आपको मैपिंग भी दिखाऊंगा। तो ए का आंसर है टू, तो इसका मतलब दो ऑप्शन तो सीधे कट गए, इसका मतलब you have left with A option and C option. Okay, next हम जाते हैं दैट इज जुरा माउंटेन्स में, they are very famous. Okay, तो आपको मार्क करना है इसमें, पहले नहीं जुरा नहीं, हम Alps, I think Alps would be easy for you maybe. Okay, तो अल्प्स में जाते हैं तो याद रखिएगा अल्प्स या Black Forest, you can go with any of this. Okay, so let's go with the Black Forest. Okay, तो फ्रांस एंड जर्मनी, ठीक है, तो ये होगा ब्लैक फॉरेस्ट का, तो सी का थ्री, तो हम आ गए ऑप्शन नंबर सी पे आ गए, ठीक है। बट स्टिल बी का वन बोल रहा है ये, मतलब अल्प्स जो है that is France, Italy and Switzerland. Okay, and the Jura mountains याद रखिएगा that is France and Switzerland. Okay, so ये इसका करेक्ट आंसर है, दैट इज सी। ओके, तो आपको लेट्स मैं आपको ये पूरा डायग्राम दिखा देता हूँ। ये देखिए ब्लैक फॉरेस्ट आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्रांस और जर्मनी के बीच में आपको दिख रहे होंगे। ओके, नेक्स्ट इधर साइड आते हैं, ये पायरीन्स याद दिख रहा होगा, स्पेन और फ्रांस के बीच में आपको दिख रहा होगा। Next this is your, let's go with Jura mountains, yes, France and Switzerland आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। Okay, and the last one is that is Alps, आप देख रहे होंगे France, Switzerland and Italy. Okay, so these are the answer. मैंने चारों के मैप आपको दिखा दिए, पीडीएफ आपको ऑलरेडी अवेलेबल हो जाएगी Telegram Link पे। ओके, सो इसका option number is C, correct answer. Okay, so we have done, we have done with the fifteen questions, और ये थोड़े बड़े थे क्योंकि आपको बताओ क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड हमने थोड़ा रेज किया है, इसमें आपको थोड़ा सा डिफिकल्टी हो और डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है तो आपको स्टेटमेंट्स और मैच द फॉलोइंग जरूर आनी चाहिए। आई थिंक आपको इनिशिएटिव अच्छा लग रहा होगा। अब जो नेक्स्ट मैं आपको यहीं पे डिक्लेयर कर देता हूँ, जो अगला हमारी सीरीज आएगी ऑफकोर्स इवनिंग सीरीज जिसमें हम प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन लेंगे, वो होगी एनवायरनमेंट पे। Okay, so environment is going to very typical है ना, वेरी डिफिकल्ट ऑल्सो, तो उसकी तैयारी करके रखिए आप, क्योंकि अगले क्वेश्चन हमारे एनवायरनमेंट रिलेटेड आने वाले हैं। तो आपको कैसी सीरीज लगी ये हमने फिफ्टीन क्वेश्चन सॉल्व किए। If you like this initiative please इसको लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें, एटलीस्ट लाइक और कमेंट जरूर करना जो मैंने आपसे पूछा है, क्योंकि इससे टू वे कम्युनिकेशन होता है। मैंने फिफ्टीन पूछे हैं, करीबन दस क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क दिए हैं, तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन से बना देते हैं। तो ज़रूर बताइए ऐसी सीरीज आपको कैसी लगी। इसमें हम हिस्ट्री, ancient, मिडाइवल, मॉडर्न हर सब्जेक्ट से ऐसे लाते रहें, तो एटलीस्ट आपको एग्जाम देने से पहले you have around bunch of questions, आपने वो क्वेश्चंस कर रखे हो तो आपके लिए ईजी हो। ओके, सो प्लीज़ कमेंट में जरूर बताइए how are liking this series, और please like our channel if you are liking this videos. Thank you.